ना दही, ना टमाटर, ना ही ढेर सारे मसाले और ना ही घंटों की कोई मेहनत। बकरा ईद पर आपने गोश्त का असल मज़ा लेना है तो इस रेसिपी को तो आपने ज़रूर ही बनाना है। Bismillahir Rehmanir Raheem, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप सबके लिए पेशावर के मशहूर ट्रेडिशनल namkeen gosht ki recipe लेके आई हूँ। ईद के दिनों में स्पाइसी फूड से हटकर कुछ अलग से खाना है तो peshawari namkeen gosht से बेहतर और कोई रेसिपी हो ही नहीं सकती। हमारे नॉर्मल रूटीन के खानों से हटकर सिर्फ दो से तीन इंग्रेडिएंट से ही बहुत लजीज बनता है। तो चलिए फिर कम स्पाइसेस के साथ डिलीशियस सी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। peshawari namkeen gosht बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक के जी मटन लिया है। ऑथेंटिक namkeen gosht सिर्फ मटन या फिर लैम्प में ही बनाया जाता है, बट अगर आप इसको बीफ में बनाना चाहें तो वो भी ले सकते हैं। इस रेसिपी के लिए रूखा गोश्त आपने नहीं लेना है, थोड़े फैट के साथ मिक्स गोश्त लेना है। अब जैसे मैंने थोड़ा चिकनाई और बोन्स के साथ मीट लिया है, बोन्स ऐड करने से ये बहुत टेस्टफुल बनेगा। हड्डियों की यखनी का जो फ्लेवर बोटियों में आता है इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। इसके अलावा दो से तीन बोटियाँ रवास की भी लाजमी ऐड करेंगे। अब इस सारे गोश्त को एक बड़े खुले बोल में ट्रांसफ़र कर रही हूँ मैं, क्योंकि इसकी मैरिनेशन करनी है। अच्छा जी, ऐसे तो इस डिश का नाम namkeen gosht है। namkeen gosht का मतलब ये नहीं कि इसमें बहुत सारा नमक ऐड किया जाएगा, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि नमक की क्वांटिटी इसमें बहुत कम ऐड की जाएगी, यानी सिर्फ हाफ टी स्पून ही इसमें नमक ऐड करेंगे। अभी नमक कम शामिल कीजिएगा। अगर नमक आपको अपने टेस्ट के हिसाब से कम लगे तो आप इसमें बाद में भी ऐड कर सकते हैं। बेसिकली ये namkeen gosht सिर्फ नमक में ही बनता है, लेकिन पेशावर के डिफरेंट एरियाज़ में इसको डिफरेंट तरीके से ही बनाया जाता है। कुछ लोग इसमें काली मिर्च ऐड करते हैं और कुछ लोग काली मिर्च इसमें नहीं ऐड करते। तो मैं यहाँ पर फ्रेश क्रश की हुई काली मिर्च ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून। काली मिर्चों का जब आप फ्रेश क्रश करके इसको मोटा दरदरा सा करके इसमें शामिल करेंगे तो इससे इसका टेस्ट और फ्लेवर और ज़्यादा बढ़ जाता है। इसके साथ ही इसमें मैंने वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर दिया है। लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करके अच्छी तरह से इन सब चीज़ों की मिक्सिंग कर लेनी है। अब गोश्त को एक घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए रखेंगे। आजकल गर्मी ज़्यादा है तो गोश्त को फ्रिज में मैरिनेशन के लिए रखिएगा। काउंटर पे रखेंगे तो गर्मी की वजह से गोश्त ख़राब भी हो सकता है। यहाँ पर देखिए गोश्त को मैरिनेशन के लिए रखे हुए मुझे तकरीबन एक घंटा हो चुका है। अब इसकी कुकिंग स्टार्ट करते हैं। मैं इसको एक खुली पतीली में बना रही हूँ। आप इसको प्रेशर कुकर में बनाना चाहें तो भी बना सकते हैं। पैन में two three tablespoon oil add करेंगे। इसके साथ ही इसमें मैरिनेटेड गोश्त ऐड कर देंगे। गोश्त ऐड करके जल्दी जल्दी से इसकी भुनाई कर लेंगे दो से तीन मिनट तक, जब तक कि गोश्त का कलर चेंज ना हो जाए। आप लोगों में से जो लोग मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं और उन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। देखिए यहाँ पर गोश्त की मैंने अच्छी तरह से भुनाई कर ली है। अब इसमें कटी हुई दो मीडियम साइज़ की प्याज शामिल करेंगे। साथ ही वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे। दो से तीन बार स्पून चलाकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें चार ग्लास के करीब पानी शामिल करेंगे। प्रेशर कुकर में अगर आप बनाएं तो पानी कम ऐड कीजिएगा। अब आपने इसमें कुछ भी नहीं करना। गोश्त को आपने स्लो मीडियम फ्लेम पर फिफ्टी टू सिक्सटी मिनट तक पकाना है। बेसिकली हमने गोश्त को गलाना है इसमें। अच्छा, namkeen gosht को दो तरह से बनाया जाता है। एक ग्रेवी या यखनी वाला होता है, दूसरा भुना हुआ namkeen gosht बनता है। मैं आज भुने हुए namkeen gosht ki recipe आपको बता रही हूँ। अब अगर आप ग्रेवी वाला यखनी वाला namkeen gosht बनाना चाहते हैं तो बस इसी स्टेज पर आप फ्लेम को ऑफ कर दें। इसकी ग्रेवी आप जितनी भी गाढ़ी या फिर शोरबे वाली बनाना चाहें आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक रख सकते हैं। namkeen gosht को यहाँ पर पकते हुए तकरीबन एक घंटा हो चुका है। देखिए यहाँ पर गोश्त भी कम्प्लीटली गल चुका है।
एंड में मैंने जूलियन में कटी हुई दो हरी मिर्चें शामिल की हैं। ये namkeen gosht में ऐड करना टोटली ऑप्शनल है। अब मैं यहाँ पर चूँकि भुना हुआ namkeen gosht बना रही हूँ तो फ्लेम को मीडियम हाई करके एक से दो मिनट तक इसको पकाकर इसकी सारी ग्रेवी को ड्राई कर लूँगी। ईद के हवाले से काफ़ी सारी रेसिपीज़ भी मेरे चैनल पर मौजूद हैं, आप मेरे चैनल पर जाकर विज़िट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए गोश्त की मैंने एक से दो मिनट तक भुनाई करके इसका सारा पानी ड्राई कर लिया है और इसके साथ ही भुना हुआ peshawari namkeen gosht भी रेडी हो चुका है। मिर्च मसाले वाली डिशेस से हटकर कुछ डिफरेंट सा ईद पर खाना चाहते हैं तो namkeen gosht को आप एक बार तो ज़रूर ही बनाइएगा। इसको खाकर आपको गोश्त का असल जायका मिलेगा। यहाँ पर namkeen gosht को मैं रिवायती तरीके से ढेर सारी प्याज, हरी मिर्च, लीमू और रिवायती पेशावरी नान के साथ सर्व करूँगी। इस namkeen gosht को खाने का असल मज़ा ही पेशावरी नान के साथ आता है। तो देखा आपने कम मिर्च मसालों और सिर्फ पाँच से सात मिनट की मेहनत से कितने आसानी से peshawari namkeen gosht बन के रेडी होता है। ये देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा गोश्त गला हुआ है, बोटी का रेशा रेशा अलग है और ये जो रवास का फैट हमने इसमें ऐड किया है ये भी रोटी से ही खाया जाता है। तो इस ईद पर इस डिफरेंट सी namkeen gosht ki recipe को ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा और मुझे अपनी फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा कि आप सबको मेरे आज के peshawari namkeen gosht ki recipe video कैसी लगी। रेसिपी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट रेसिपी वीडियो तक के लिए अल्लाह निगहबान।